Hello everyone, welcome to special study. आज के स्पेशल वीडियो में हम फिजिक्स के इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि रहने वाला है लाइट मतलब कि प्रकाश, तो इस टॉपिक से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे जो कि आपकी आने वाली एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट साबित होंगे, तो उन सभी को इस वीडियो में कवर करेंगे। और बता दूं कि ये पार्ट थ्री रहेगा। इससे पहले मैंने दो पार्ट ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, उनको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई लिंक पर जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 91 है दोस्तों, प्राथमिक रंग है, तो प्राथमिक रंग क्या कहलाते हैं? तो प्राथमिक रंग वे रंग होते हैं जो अन्य रंगों के मिश्रण से उत्पन्न नहीं किए जा सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, तीन मूल रंग है, तो आपको पता होना चाहिए तीन मूल कौन-कौन से रंग होते हैं। तो लाल, हरा और नीला, आपको पता होगा तीनों मूल रंग कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश का अपने विभिन्न रंगों में अलग होने की क्रिया को कहते हैं। तो श्वेत प्रकाश का अपने विभिन्न रंगों में अलग होने की जो क्रिया है इसको हम बोलते हैं वर्ण विक्षेपण, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, 94 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? तो कौन सा यहाँ पर प्राथमिक रंग नहीं है? तो याद रखिएगा जो पीला है ये प्राथमिक रंग नहीं है, और हरा, लाल और नीला ये प्राथमिक रंग तीनों कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस रंग का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है? आपको पूछा है अधिकतम तरंग दैर्ध्य किसका होता है, तो ये होता है लाल रंग का, और सबसे कम किसका होता है? तो याद रखिएगा बैंगनी रंग का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रंग सम्मिश्रण दिन और रात के समय सर्वाधिक सुविधाजनक होता है? तो कौन सा रंग होता है सुविधाजनक? तो ये होता है लाल और हरा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 97 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, किस अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह क्या करता है? तो जिसे वह परावर्तित करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हरी पत्तियों का पौधा लाल रोशनी में रखने पर कैसा दिखाई देगा? तो जो हरी पत्तियों का जो पौधा है दोस्तों उसे लाल रोशनी में रखने पर वह कैसा दिखाई देगा? तो याद रखिएगा काला दिखाई देगा। काफ़ी बार ये पूछा भी जाता है एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं, 99 नंबर क्वेश्चन है, कुछ परिवहन वाहनों में अतिरिक्त पीली बत्तियां होती है, ऐसा इसलिए किया जाता है किस कारण से? तो ऐसा इसलिए करते हैं कि पीला प्रकाश कोहरे को बे-, बेधता है जिससे सड़क साफ दिखाई देता है, अतः कोहरे वाली रातों में पीली बत्ती काम में लाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर जो सी दिया है यहाँ पर राइट होगा।
अगला क्वेश्चन है, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग करने का क्या तरीका है? तो रंगों को जो अलग करने का तरीका हो जाएगा वो कहलाता है एक प्रिज्म से रंगों को अलग किया जा सकता है, ठीक है। तो एक प्रिज्म से हम सभी रंगों को अलग कर सकते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है 101 नंबर, लाल कांच को अधिक ताप पर गर्म करने पर वह कैसा दिखाई देगा? तो लाल कांच को जब अधिक तापमान पर हम गर्म करेंगे तो वह दिखाई देगा हरा कलर का, इसको भी याद रखिएगा, पूछा जाता है बार बार। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश का रंग निश्चय किया जाता है। तो प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है किसके द्वारा? तो तरंग दैर्ध्य के द्वारा, ठीक है। सूर्य की किरणों में कितने रंग होते हैं? तो सूर्य की किरणों में होते हैं सात रंग, इसको भी याद रखिएगा, पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, यदि वायुमंडल न हो तो पृथ्वी से आकाश किस रंग का दिखाई देगा? तो यदि वायुमंडल अगर नहीं होता है तो पृथ्वी से जो आकाश दिखाई देता है वह दिखाई देता है काला, ठीक है, ये भी बार बार पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है 105 नंबर क्वेश्चन, फोटोग्राफी में मुख्य रंग कौन कौन से होते हैं? तो फोटोग्राफी में दोस्तों याद रखिएगा लाल, नीला और हरा रंग उपयुक्त प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम तरंगदैर्ध्य वाला प्रकाश होता है। तो इसका आंसर तो आपको पता होना चाहिए, काफ़ी बार पूछा जाता है। बैंगनी रंग इसका सही आंसर होगा, जिसका कि तरंगदैर्ध्य सबसे कम होता है और सबसे ज़्यादा होता है लाल रंग का, दोनों को याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, जब प्रकाश के लाल, हरा व नीले रंगों को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणामी रंग कौन सा होगा? तो जब लाल, हरे और नीले रंग को मिलाया जाता है एक साथ तो ये मिलकर बनाता है सफ़ेद रंग, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, फोटोग्राफिक कैमरे का कौन सा भाग आँख की रेटिना की तरह कार्य करता है? तो कौन सा भाग करता है दोस्तों? फिल्म वाला भाग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कैमरे में किस प्रकार का लेंस उपयोग किया जाता है? आईएमपी क्वेश्चन रहेगा आपकी एग्जाम के लिए। तो कैमरे में याद रखिएगा उत्तल लेंस प्रयुक्त होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उम्र बढ़ने के साथ साथ निकट और दूर की वस्तुओं को फोकस करने में आँख की योग्यता में कमी कहलाती है, तो यह कमी क्या कहलाती है? प्रेसबायोपिया, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिए, ये भी काफ़ी बार पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, 111 नंबर क्वेश्चन, आइरिस का क्या काम होता है? तो जो हमारी आइरिस होती है उसका काम है आँख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करना, ये भी काफ़ी बार पूछा जाता है।
बढ़ते हैं आगे 112 नंबर क्वेश्चन है। दोस्तों सारे क्वेश्चंस आपकी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। दृष्टिपटल पर बना प्रतिबिंब होता है, तो दृष्टि पर दृष्टिपटल पर बना प्रतिबिंब जो होता है वो कैसा होता है? तो वस्तु से छोटा लेकिन उल्टा होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, आँख के किस भाग द्वारा आँख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा नियंत्रित होती है? तो आँख के किस भाग के द्वारा प्रकाश को नियंत्रित किया जाता है? तो इसका आंसर अभी मैंने आपको बताया है, क्या हो जाएगा? आइरिस इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नेत्रदान में दाता की आँख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जा सकता है? तो कौन सा ऐसा हिस्सा है आँख का जिसे हम प्रतिरोपित कर सकते हैं? तो यह हिस्सा कहलाता है कॉर्निया, याद रखिएगा इसको भी। बढ़ते हैं आगे 115 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। आँख, मनुष्य की आँख में, ठीक है, मनुष्य की आँख में प्रकाश रंगे प्रकाश तरंग किस स्थान पर स्नायु उद्वेगों में परिवर्तित होती है? फिर से क्वेश्चन रिपीट करता हूं दोस्तों, मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगे किस स्थान पर स्नायु उद्वेगों में परिवर्तित होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रेटिना से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मानव की सामान्य स्वस्थ आँख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी मापी जाती है, तो किससे मापी जाती है? 25 सेंटीमीटर, ठीक है। जो मानव की आँख के लिए जो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है वो होती है 25 सेंटीमीटर, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता है तो उसकी उसकी जो दृष्टि होती है उसमें कौन सा दोष दोष होगा? तो उसमें दोष होगा निकट दृष्टि दोष, ठीक है, याद रखिएगा इसको भी। बढ़ते हैं आगे 118 नंबर क्वेश्चन है, दृष्टि दोष मायोपिया वाला व्यक्ति देख सकता है, तो क्या देख सकता है? नज़दीक स्थित स्थित वस्तुओं को स्पष्ट रूप से, जो पास की वस्तुएं होती है दोस्तों उसको स्पष्ट रूप से देख सकता है कौन? दृष्टि दोष वाला मायोपिया वाला व्यक्ति। दोनों को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष की रोग मुक्ति होती है, तो निकट दृष्टि दोष की रोग की मुक्ति किसके द्वारा होती है, किस लेंस के द्वारा हम दूर कर सकते हैं? तो याद रखिएगा दोस्तों अवतल लेंस के द्वारा। ये बार बार पूछा भी जाता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दूर स्थित दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को क्या नहीं दिखाई देता है? तो जिस इंसान को दूरदृष्टि दोष होता है दोस्तों उसे निकट की वस्तुएं नहीं दिखाई देती है, याद रखिएगा, ये कंफ्यूज मत होइएगा। बढ़ते हैं आगे 121 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है?
तो दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में उत्तल लेंस प्रयुक्त किया जाता है, याद रखिएगा इसको भी। अगला क्वेश्चन है, बुढ़ापे में दूर दृष्टिता वहाँ खराब होती है जिसमें लेंस क्या होता है? तो जिसमें लेंस बहुत अधिक छोटा हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, वर्णांधता को किस लेंस से दूर किया जा सकता है? तो वर्णांधता को जो दूर किया जाता है वो किया जाता है किसके द्वारा? तो याद रखिएगा यहाँ पर तीनों ऑप्शन गलत है, मतलब इनमें से कोई नहीं इसका सही आंसर होगा, क्योंकि इसे दूर नहीं किया जा सकता, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस को। अगला क्वेश्चन है, जरा दृष्टि दोष के उपचार के लिए प्रयुक्त होता है। तो जरा दृष्टि दोष जिसको कि प्रेस बायोपिया भी कहते हैं, तो इसके लिए उपयुक्त होता है बायफोकल लेंस, ठीक है, याद रखिएगा, पूछा जाता है बार बार। बढ़ते हैं आगे, 125 नंबर क्वेश्चन है, मानव नेत्र एक कैमरे के समान है, अतः इसमें एक लेंस निकाय है। नेत्र लेंस क्या बनाता है? तो नेत्र लेंस जो बनाता है दोस्तों, दृष्टि पटल पर पिंड का प्रतिलोमित वास्तविक प्रतिबिंब। तो ऑप्शन नंबर जो सी यहाँ पर दिया है, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, 126 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर आपको सही मिलान करना है, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ, निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, दूरदृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, जरा दृष्टि दोष के लिए किसका बायफोकल लेंस मतलब कि द्विफोकसी लेंस, और अबिंदुकता के लिए बेलनाकार लेंस, याद रखिएगा। सही मिलान आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग? तो चलिए मैंने आपको ये बता ही दिया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 127 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। चश्मा प्रयुक्त करने वाले व्यक्तियों को सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग किस प्रकार करना चाहिए? तो चश्मा प्रयुक्त करने वाले व्यक्तियों को सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग कैसा करना चाहिए? तो याद रखिएगा, उन्हें चश्मा पहने रहना चाहिए, इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो कौन सा कथन यहाँ पर असत्य हो जाएगा आपको बताना है। तो अबिंदुकता के उपचार हेतु बायफोकल लेंस का चश्मा दिया जाता है, ये यहाँ पर एकदम सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लेते हैं, तो दूरदृष्टि दोष जिसको होता है उसके लिए यूज़ किया जाता है उत्तल लेंस, ठीक है, और निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस, दोनों को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, मायोपिया से क्या तात्पर्य है? तो मायोपिया से क्या तात्पर्य है दोस्तों? निकट दृष्टि दोष से।
तो दोस्तों बस आज के इतने ही वीडियो, इतने ही क्वेश्चन रह सक रहने देते हैं इस वीडियो में। बाकी नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। और आप चाहते हैं कि और भी ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के एमसीक्यू रेगुलर मिलते रहे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और मैं यही उम्मीद करूँगा कि आप चैनल को ज़रूर सपोर्ट करोगे सब्सक्राइब करके और लाइक करके। दोस्तों आप लाइक करोगे तो मुझे भी मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.